Hello friend, welcome to my channel. आज हम वीडियो पर topisal lotion के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। साथ ही जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए हम topisal 6 percent lotion के बारे में बात करते हैं। यह लोशन कई दवाओं से मिलकर बना है और इस लोशन का इस्तेमाल आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार ही किया जाना चाहिए। साथ ही इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले अपने हाथों को अच्छे से धो लेना चाहिए और उपयोग से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच भी करना चाहिए। यह केवल बाहरी इस्तेमाल के लिए है। इस दवा का इस्तेमाल निर्धारित खुराक से अधिक नहीं करना चाहिए और अगर आपको इस दवा से ज्ञात एलर्जी है तो अपने डॉक्टर को सूचित ज़रूर करना चाहिए। topisal lotion का मुख्य इस्तेमाल एक्जिमा का इलाज और सोरायसिस का इलाज है। यह दवा एक्जिमा और सोरायसिस के इलाज में मदद करती है। यह लालिमा, खुजली और सूजन से राहत देने में मदद करती है। यह मृत त्वचा कोशिकाओं को हटा देती है और त्वचा को नरम बनाता है। एक्जिमा एक त्वचा की स्थिति है जहां त्वचा के पैच में सूजन, खुजली, लालिमा होती है। ये खुरदरे हो जाते हैं तथा इनमें दरारें पड़ जाती हैं। topisal lotion में होने वाला सूजन, लालिमा और खुजली का इलाज करने में मदद करता है। इसे सही तरीके से इस्तेमाल किए जाने पर यह एक सुरक्षित और प्रभावी इलाज है। यह दवा त्वचा की रिएक्शन के कारण होने वाले लालपन, चकत्तों, दर्द और खुजली को कम करता है। इसका इस्तेमाल हमेशा डॉक्टर की पर्ची में लिखे गए तरीके और मात्रा में ही करना चाहिए। पूरे लाभ प्राप्त करने के लिए बताई गई अवधि तक इसका इस्तेमाल करते रहें। अब बात करते हैं सोरायसिस के बारे में। सोरायसिस एक ऐसी स्थिति है जिसमें शरीर में त्वचा कोशिकाएं बहुत तेज़ी से वृद्धि करती हैं और इस कारण स्केल और सूखे पैच बन जाते हैं। वे कहीं भी हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर स्कैल्प, कोहनियों, घुटनों और निचली पीठ पर होते हैं। यह लोशन पपड़ीदार खुजली वाले चकत्तों को कम करता है और शरीर के विभिन्न हिस्सों पर विकसित हो सकते हैं। अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इसका इस्तेमाल निर्धारित अवधि तक ही करें। पूरी तरह से असर होने में कई महीने भी लग सकते हैं। आपको इस उपचार के दौरान शराब पीने से बचना चाहिए और हाइड्रेटेड रहने के लिए बहुत सारा पानी भी पीना चाहिए।
अब हम बात करते हैं topisal lotion किस प्रकार काम करता है। topisal lotion दो दवाओं क्लोबेटासोल और सैलिसाइलिक एसिड से मिलकर बना है, जो एक्जिमा और सोरायसिस का इलाज करती है। क्लोबेटासोल एक स्टेरॉयड है जो उन केमिकल मैसेंजर को बनने से रोकता है जिनकी वजह से त्वचा में लालिमा, सूजन और खुजली की समस्या होती है। और सैलिसाइलिक एसिड एक केराटोलिटिक दवा है जो केराटिन क्लम्प को तोड़ता है, मृत कोशिकाओं को हटाता है और त्वचा को नरम बनाता है। यह त्वचा में क्लोबेटासोल के अवशोषण को भी बढ़ाता है। इस लोशन को दिन में दो या तीन बार या डॉक्टर के सलाह के अनुसार प्रभावित क्षेत्रों पर पतली परत के रूप में लगाना चाहिए। और अगर दो हफ्तों के बाद भी त्वचा की अवस्था बेहतर नहीं होती है तो डॉक्टर से संपर्क करें। और डॉक्टर की सलाह के बिना उपचारित क्षेत्र को कसकर पट्टी ना बांधें, क्योंकि इससे साइड इफ़ेक्ट होने का खतरा बढ़ सकता है। आप चाहें तो इलाज के दौरान त्वचा के ड्राइनेस को दूर करने के लिए नियमित रूप से हल्के मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं।